दिल्ली पुलिस और गुजरात पुलिस को साझा ऑपरेशन में बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। गुजरात के अंकलेश्वर की एक कंपनी में तलाशी के दौरान 518 किलो कोकीन बरामद की गई है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कीमत करीब 5000 करोड़ इसकी बताई जा रही है। दिल्ली पुलिस ने बताया है कि ये कोकीन उससे इंटरनेशनल ड्रग सिंडिकेट से जुड़ी है, जिसकी दो बड़ी खेप दिल्ली दिल्ली से 2 अक्टूबर और 10 अक्टूबर को छापेमारी के दौरान पकड़ी गई थी। अब तक इस सिंडिकेट की कुल एक हज़ार दो सौ नवासी किलो ड्रग जब्त की गई है। साथ ही इंटरनेशनल मार्केट में इसकी कीमत तेरह हजार करोड़ रुपए बताई जा रही है। सूत्रों के मुताबिक ये देश में किसी भी एजेंसी द्वारा की गई अब तक की सबसे बड़ी जब्ती मानी जा रही है। दिल्ली पुलिस के एक अधिकारी के अनुसार 700 किलोग्राम कोकीन की जब्ती के मामले में जांच के दौरान यहां पर स्पेशल को पता चला है कि मादक पदार्थ अंकलेश्वर स्थित अबकार ड्रग लेडी लिमिटेड कंपनी से आए और गए थे। साथ ही अधिकारी ने यह भी बताया कि रविवार को स्पेशल सेल की एक टीम गुजरात भेजी गई थी और कंपनी के गोदाम से कोकीन बरामद की गई। उन्होंने बताया कि मौके से पांच लोगों को गिरफ्तार भी किया गया। आइए ग्राफिक्स पर नजर डालते हैं और जानते हैं कि देश में कब कब हुई ड्रग की बड़ी जब्ती। 28 फरवरी 2024 की पहले बात करेंगे। गुजरात तट से 3300 किलो चरस बरामद हुई थी और साथ ही मॉर्फिन जब्त किया गया था। इसका मूल्य 2000 करोड़ था। ईरानी नाव पर सवार पांच विदेशी नागरिक गिरफ्तार हुए थे उस टाइम। साथ ही 13 मई 2023 में केरल तट से एनसीबी और नौसेना की टीम ने 2500 किलोग्राम ड्रग जब्त किया था। इसका मूल्य 15000 करोड़ रुपए के करीब बताया जा रहा था। सितंबर 2021 गुजरात की मुंद्रा बंदरगाह पर राष्ट्रीय अन्वेषण अभियान के द्वारा 3000 किलोग्राम हेरोइन जब्त की गई थी। जांच एजेंसी ने इसकी अनुमानित कीमत 21,000 करोड़ रुपए आंकी थी। अब सवाल है कि दुबई और ब्रिटेन से इसका कनेक्शन कैसे है जो ड्रग्स अभी पकड़ी गई है। देखिए, आरोपियों ने दुबई और ब्रिटेन से ऑपरेट यानी किया जा रहा कथित अंतर्राष्ट्रीय गिरोह के संबंध में पूछताछ की जा रही है। साथ ही स्पेशल सेल ने 2 अक्टूबर को दक्षिणी दिल्ली के महिपालपुर में हुए एक गोदाम से 560 किलोग्राम से अधिक कोकीन और 40 किलो हाइड्रोपोनिक थाईलैंड मारिजुआना जब्त किया था, जिसकी अनुमानित कीमत 5,620 करोड़ रुपए है तथा चार लोगों को इसमें गिरफ्तार भी किया गया था। इसके बाद दो अन्य लोगों को अमृतसर और चेन्नई से गिरफ्तार किया गया। पुलिस ने गुरुवार को उत्तर प्रदेश के हापुड़ से एक और व्यक्ति को गिरफ्तार किया, जो कि इस पूरे मामले में गिरफ्तार किया गया सातवां व्यक्ति निकला है। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने रविवार को गुजरात के अंकलेश्वर स्थित निजी कंपनी अवकार ड्रग्स लिमिटेड में छापेमारी कर 5000 करोड़ रुपए की 518 किलोग्राम कोकीन ड्रग्स बरामद की है। बीते दिनों दिल्ली के महिपालपुर और साथ ही रमेश नगर स्थित गोदाम से ड्रग जब्त किए जाने के बाद मिले सबूतों के आधार पर दिल्ली पुलिस ने गुजरात पुलिस के साथ मिलकर ड्रग की बड़ी खेप जब्त की है। पुलिस ने कुल कर्मचारियों को पूछताछ के लिए भी यहाँ पर कुछ कर्मचारियों को बुलाया और हिरासत में उन्हें लिया गया है। कंपनी के मालिक को नोटिस दे दिया गया है। सूत्रों ने बताया है कि स्पेशल सेल ने एक अक्टूबर को महिपालपुर में तुषार गोयल नाम व्यक्ति के गोदाम पर छापा मारा था और छापा मारने के बाद पाँच किलोग्राम कोकीन और 40 किलो हाइड्रोपोनिक मैरिजुआना की खेप वहां से जब्त की थी, जहां से हिरासत में लिए गए लोगों से पूछताछ में रमेश नगर की दुकान के बारे में भी सूचना मिली थी। स्पेशल सेल ने 10 अक्टूबर को रमेश नगर स्थित दुकान में छापेमारी की। पुलिस ने इस दुकान में 208 किलो अतिरिक्त कोकीन बरामद की और साथ ही पुलिस ने रमेश नगर और महिपालपुर से बरामद ड्रग्स के तार खंगाले तो पता चला कि ये ड्रग गुजरात के अंकलेश्वर स्थित निजी कंपनी से दिल्ली लाया गया था। इसके तार वहां से जुड़े हैं और इसके बाद छापेमारी की गई, जिसके लिए टीम को गुजरात भेजा गया था। दिल्ली और गुजरात पुलिस ने मिलकर कंपनी के परिसर में छापेमारी की। पहले दिल्ली पुलिस को पता चला था कि महिपालपुर और रमेश नगर में जो खेप पकड़ी गई वो गाजियाबाद और हापुड़ से लाई गई थी। पुलिस जांच के लिए जब गाजियाबाद और हापुड़ पहुंची तो गुजरात कनेक्शन भी सामने आया और इस पूरे मामले में अब तक 12 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं पुलिस ने 100 से अधिक स्थानों पर छापेमारी की है। 13,000 करोड़ की ड्रग्स जब्त की गई है।